Assalamualaikum students, how are you? I hope you all will be fine. I am your maths teachers. Let's start math. आज हम अपने फर्स लेक्चर में maths की workbook करेंगे. टू क्लास आपको ये workbook मेली होगी. आपने इसी तरही वन में भी की होगी, लेकिन ये आपने आज के लेक्चर में सबसे पहले आपने workbook open करनी है. आपके पास सबके पास ये workbook है, ठीक है? तो आप इसको open करेंगे, page number two, सबसे पहले, काम स्टार्ट करने से पहले हम workbook पे नेम राइट करेंगे. यहाँ पे आप अपना नेम राइट करें, जो भी आपका नेम है, ठीक है, और अपनी class, ठीक है? और आप जिस section से भी हैं, A, B, यहाँ, C, तो वो आपने यहाँ पे लिखना है, और यहाँ पे आपने अपना नेम राइट करना है, सब लोगों ने ये काम कर लिया? और वेरी गुड, नेम लिखे वरगर, आपने अपनी बुक उपन नहीं करना है, काम स्टार्ट नहीं करना, ना ओपन दा पेज नंबर टू, ओके, पेज नंबर टू, ओपन कर लिया आपने, नेरो वाइट, दिस्वाइट करें? नेरो नेरो वाइट अ exist cuando everyone does not Señor hell that never का मतलब होता है now जबके वाइट का मतलब होता है खुला जादा एरिये वाला कब लिलिशना नेरो मीन कम येरिया कम जगा घरने वाला और वाइट का मतलब जभस जगा घेने वाला खुला ठीक जिस तहां आपको यहां पे examples दी हुई हैं, यह आपको नजर आ रहा होगा, यह क्या show हुआ है, roads, two types की roads है, ठीक है, दोनों है, और इसमें से एक narrow road है, जैसे आपको पता है, इसका area कितना तांग है, just इतना, ठीक है, तो यह क्या होगी, narrow road, इसी तना ही आपके पास यह जो road द ठीक है, बड़ी भी है, तो इसे हम क्या कहेंगे, wide road, ठीक है, यह big and small नहीं है, इसको हम big and small नहीं बोलेंगे, इसको हम narrow and wide बोलेंगे, ठीक है, तंग और खुली, इसी तना ही, next shape देखें, two faces बने हुए हैं, एक का mouth open है, जबके दूसरे का mouth round shape में है, तंग है, ठीक है, इस open mouth को हम क्या कहेंगे, that is wide, ठीक है, and that is narrow, ठीक है, इसकी shape तंग है, ठीक है, short form में यह खुला हुआ है, यह नहीं कि बहुत छोटा खुला हुआ है, और यह बहुत बड़ा खुला हुआ है, तो that is wide, that is narrow, ओके, अब आप नीचे frame देखें, आप इस frame की यह देखें, width, ठीक है इसकी चड़ाई कितना चोड़ा है, ठोड़ा सा यह खुला है, बड़ा भी है, ठीक है, जबके यह यहाँ पे देखें, आप इसकी जो width है, यह इतनी है, just इतनी, ओके, तो which one is wide, that is wide, and that is narrow, समझ आ गई, इसी तरह ही आपको different, और भी बहुत सारे objects मिल जाएंगे, जो के narrow and wide wide नजर आएंगे, ठीक है, यह अगेन आप देख लेते हैं, narrow का क्या मतलब होता है, तंग, जबके wide का मतलब होता है, खुला, अब हम यहाँ पे आजाएं, draw a wide door, यहाँ पे आपका एक door बना हुआ है, आपने इससे related wide door, खुला और बड़ा दर्वाजा, ड्रो करना है, ठीक ह यानि के इससे size में बड़ा होना चाहिए, इसी तरह ही, draw a narrow bag, यह bag आपको दिखाया हो है, लेकिन हमने इससे narrow bag, draw करना है, look at these two bags, ठीक है, आपको इसमें नजल आ रहे हैं, दो different size के bags पड़े हुए है, ठीक है, अब हम इसमें easily पता सकते हैं, which one is wide, which one is narrow, which bag is wide, white bag is wide, आपको पता है न, यह खुला कितना है, ठीक है, बड़ा भी है size में, तो that is wide, and that bag is, यह कौन सा bag होगा, इसका size छोटा है, size में भी छोटा है, length में भी छोटा है, width में भी छोटा है, तो यह क्या होगा, narrow, that is narrow, okay students, that is wide, that is narrow, okay students, आपको यह देखें, यह नजर आ रहा है, इसकी width कितनी है, यह जस्ट इतने size का है, हमने card draw करना है, wide door, तो हम इसी के size के मताबिक lines draw करते हैं, कर रहे हैं आप लोग, very good, थोड़ा से हम इसको round shape में ले जाते हैं, ठीक है, पूरा पूरा, ओके, अब हमने इसी तरह ही इसको उपर से भी draw कर दिया, ठीक है, like this, okay, और, again, इसके अंदर भी हमने इसका mirror draw किया, okay, students, अब आप देखें, यह जो हमने door पूरी इस line के मताबिक draw कर दिया है, और इस door में जो already बना हुआ है, क्या difference है, अब हम easily इसमें difference बता सकते हैं, which one is wide and which one is narrow, that is wide and that is narrow, okay, okay, हमने कौन सा draw करना था door, wide door, okay, students, अब हमने इसको show कर दा दिया, कि यह wide door है, अब हमने इस से चलते हैं, आपनी next drawing की तरफ, draw a narrow bag, अब इस इतनी shape में, हमें इतनी width में, हमें क्या दिया है, bag दिया हो, हमने इसमें narrow bag draw करना है, तंग और छोटा, ठीक है, जादा खुला और बढ़ा करेंगे, तो वो कौन सा हो जाएगा, wide हो जाएगा, जब के है, narrow bag, तो हम lines लगा लेते हैं सबसे पहले, इस से height में भी छोटी होनी चाहिए, और length में भी छोटी होनी चाहिए, ठीक है, width में भी, अब हमने इसी तरहीं lines को draw गिया, ठीक है, जो given bag है, उससे आपका bag size में छोटा होना चाहिए, और narrow होना चाहिए, narrow draw करने के लिए इसको each side से हम short रखेंगे, इसकी length भी short रखेंगे, इसकी width भी short रखेंगे, ठीक है, length क्या होगी, this one की ये कितना लंबा है, width क्या होगी, ये, ये कितना चोडा है, ठीक है, हम इसको short रखेंगे, इसकी बैक की स्ट्रिप ड्रॉ करते हैं जाहिर सी बात है वो भी अपने ओरिजिनल साइज से छोटी होने चाहिए फ्री हैंड आपने बनाना है नीच एंड ट्लीन बनाना है और खुद ड्रॉ करना है स्टुडेंट आप खुद ड्रॉ करेंगे ना वेरी गुड कोई बात नी गंदा बनेगा ठीक है हराप बनेगा इट्स ओके नो प्रॉबलम तो आप बस ड्रॉ करके अच्छे से दीजिएग के बिच्पवलग करते हैं आपने नेक्स पेज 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 नबर फ्री की तरफ टी वार्ट्स प्रवबलम वार्ट्स प्रॉबलम में आपको वर्ट्स में ये सारी प्रॉबाइड है ठीक है हम इसको रीड आउट करेंगे और हम यह देखेंगे इसमें लिखा गया हुआ और फिर इसका answer हम solve करके अपने mind में solve करके हम यहाँ पर answer लिखेंगे इस blank में चले अब हम इस words problem को पढ़ना start करते हैं यह आपकी statement होती है I hope आपने one class में की होगी question number one है आपका words problem में से one word problem है सना has 13 marbles how many marbles 13 marbles कोन किसके पास है सना के पास her sister gives her five marbles उसकी sister ने उसको कितने marbles ओड़ दे दिये हैं five marbles how many marbles does सना have all together all together का क्या मतलब होता है student कि हमने इन सारे marbles को इकठा कर लेना है इकठा ठीक है सब मिला कर कितने बनेंगे सना के पास कितने marbles थे 13 ठीक है और उसकी sister ने उसको कितने दिये five तो all together जब हम इनको एकठा कर लेंगे तो कितने बनेंगे count करें 13 में 13 के बाद counting start करेंगे five तक ठीक है मजीद five 13 में क्या कर लेंगे क्या करेंगे all together के लिए हम plus क्या करेंगे हम इसको plus करेंगे add करेंगे ओके तो 13 marbles में five और marbles add करेंगे और हम देखेंगे कितने बनेंगे 14 15 16 17 18 five ही है ना one two three four five 13 already मजूद थे 13 के बाद 14 15 16 17 18 how many marbles all together she has she has 18 marbles हम इहां पर इसका answer लिखेंगे 18 marbles all together okay students अब इसी तरह ही इससे related हम करते हैं word problem number four करें चले sonia has 15 apples how many apples sonia has आप देखें यहां 15 apples रो किया हमने one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen fifteen fifteen if she eats four of them अगर इन मेंसे इन ओफ देम मतलब देम का क्या मतलब है यह जो सारे हैं इन मेंसे कितने खा लिती है if she eats up four of them कितने खा लिये इसमें से यह भी खा लिया यह भी खा लिया यह भी खा लिया यह भी खा लिया यह भी 15 apples 15 apples हमारे पास already थे जिसमें से उसने कितने खाए कितने इट सब किये four तो हम four को खा लेंगे कट कर देंगे ठीक है और अब हम बताएंगे अब बाकी हमारे पास कितने apples रह गए है काउंट करें one two three four five six seven eight nine ten eleven how many apples are left now left left का क्या मतलब होता है बाकी कितने रह गए है तो that are eleven okay students इससे related इसी तरह ही आपने words problem को पढ़ना है ठीक है और इनके answers यहाँ पर solve करने